प्रभु क्रिस्त में मेरे प्रिय भाइयों बहनों और shanti ka raja Channel से जुड़े हुए सभी विश्वासियों, आप सभी को जय यीशु। प्रभु क्रिस्त के जन्मोत्सव की शुभकामनाएं सर्वप्रथम मैं आपको अपने हृदय से देना चाहूँगा। ये हम सभी लोगों के लिए, विशेष रूप से जो प्रभु यीशु का अनुसरण करते हैं, उनके लिए एक बहुत ही आशीर्वादित समय है, जिसको हम christmas या क्रिस्त जयंती कहते हैं। christmas के विषय में हम दो तरह से समझ सकते हैं। पहला ऐतिहासिक खोज और दूसरा व्यक्तिगत खोज। ऐतिहासिक खोज तो हम धर्मग्रंथ से पढ़कर जान सकते हैं कि किस तरह से 4000 वर्षों से यहूदी जाति ने मुक्तिदाता के आगमन की प्रतीक्षा की और संत मत्ती के सुसमाचार के शुरुआती पाठों में हम प्रभु यीशु की वंशावली के बारे में सुनते हैं और उन वंशावली में हम विविध प्रकार के व्यक्तित्वों को पाते हैं। न केवल पुरुष, जो कि उस समय पुरुष प्रधान समाज के गणमान्य व्यक्ति थे, बल्कि उनके साथ उस वंशावली में महिलाएं भी जुड़ी थी। कुछ गैर यहूदी भी थे और कुछ पापी भी थे। और उन सभी वंशावलियों से मिलकर अंत में हम पाते हैं माता मरियम, जिनके द्वारा प्रभु यीशु का जन्म हुआ। और इस तरह से हम प्रभु यीशु के बारे में ऐतिहासिक जानकारी प्राप्त करते हैं। लेकिन यह christmas हमें प्रभु यीशु क्रिस्त के प्रति एक व्यक्तिगत खोज की ओर ले चलता है और वो व्यक्तिगत खोज हम संत पापा फ्रांसिस के द्वारा प्रेरणा पाकर प्राप्त करते हैं। संत पापा फ्रांसिस ने, जैसे कि आप सभी जानते हैं, synod बुलाई है और यह synod 2021 से शुरू होकर 2023 तक थी और संत पापा ने इसे अब 2024 तक कर दिया है। ये synod क्या है? ये synod हमारी प्रभु के प्रति व्यक्तिगत खोज का एक माध्यम है, जिसे हम अपने व्यक्तिगत विश्वास यात्रा और कलीसिया के साथ सामूहिक विश्वास यात्रा के साथ समझना चाहते हैं। जैसे हमने प्रभु यीशु के वंशावली में देखा कि विविध प्रकार के व्यक्तित्वों से मिलकर प्रभु यीशु की वंशावली पूर्ण होती है।
उसी तरह से कलीसिया की पृथ्वी पर विश्वास यात्रा में हर एक विश्वासी के विश्वासी जीवन का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहता है। वही संत पापा फ्रांसिस हमें बतलाना चाहते हैं। उन्होंने कहा है कि प्रभु ईश्वर की कृपा की परिधि के परे कोई भी व्यक्ति नहीं है और इसीलिए प्रभु यीशु ने इस संसार में जन्म लेना स्वीकार किया सभी के लिए, ताकि कोई भी ईश्वर की करुणा के परिधि के परे ना रह जाए। हमने synod की तैयारी में जो दस्तावेज आया था उनमें तीन तरह के व्यक्तित्वों के बारे में जाना। पहला व्यक्तित्व था प्रभु यीशु का, जो कि हमारे मानव अस्तित्व और अनंत जीवन का केंद्र बिंदु, आधार और पराकाष्ठा है। और दूसरा व्यक्तित्व था प्रभु यीशु के शिष्यों का। तीसरा व्यक्तित्व था भीड़ का, जो प्रभु यीशु के जीवन यात्रा में और धर्म ग्रंथ में हम अनेकों बार भीड़ को देखते हैं, लेकिन उस भीड़ का जो प्रत्युत्तर रहता है वो हर एक दृश्य में भिन्न भिन्न रहता है। प्रभु यीशु के जन्म के समय भी हम सुसमाचार में तीन तरह के व्यक्तित्वों को देख सकते हैं। पहला व्यक्तित्व है माता मरियम और संत यूसुफ का। माता मरियम की उम्र किशोरावस्था में रही थी और संत यूसुफ के साथ उनकी जो यात्रा थी प्रभु यीशु के जन्म के पहले बेथलेहम से उस गौशाले की ओर, वो शायद हमारे विश्वास यात्रा को भी प्रतिबिंबित करती है। और दूसरा दृश्य हम देखते हैं चरवाहों का। चरवाहों का जो व्यक्तित्व है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसे हम जानते हैं कि प्राचीन काल से यहूदी जाति ने अपने मुक्तिदाता को चरवाहे के रूप में स्वीकारा। जब उन्होंने राजा की मांग की ईश्वर से, तो उन्होंने राजा को भी अपने चरवाहा के रूप में स्वीकारा। और इसीलिए सुसमाचार संत योहन के 10वें अध्याय में प्रभु यीशु ने कहा है, मैं भला चरवाहा हूँ, मैं अपनी भेड़ों को जानता हूँ और मेरी भेड़ें मुझे जानती हैं। और शायद इसीलिए प्रभु यीशु के दर्शन का सुसमाचार जो था वो इस व्यक्तित्व के व्यक्तियों, चरवाहों को प्राप्त हुआ, क्योंकि वे हृदय के निर्मल थे, वे सरल थे और जीवन की जो साधारण समस्याएं थी उनसे वे अवगत थे, वे उनका सामना कर रहे थे और अपने जीवन में उन्हें झेल रहे थे। और जो तीसरा व्यक्तित्व था वो था उस समय के प्रधान व्यक्तियों का, जो धर्म के पंडित थे, धर्म को अच्छे से जानते थे, उस समय के राजनीति के प्रधान थे और जिनका प्रतिनिधित्व बहुत ही गहरा प्रभाव उस समय के राष्ट्र के जीवन पर डालता था। तो इस तरह से हम देखते हैं कि इन तीन प्रकार के व्यक्तित्वों का उस समय अस्तित्व रहा और इनमें से चरवाहों को सुसमाचार प्राप्त हुआ और मरियम और यूसुफ को ये कृपा प्राप्त हुई कि उनके द्वारा, उनके जीवन के माध्यम से हमें प्रभु यीशु प्राप्त हो। मेरे प्रिय भाइयों बहनों, इस समय जब हम christmas मना रहे हैं तो शायद हम भी अपने आप को उन तीन व्यक्तित्वों में से एक जगह पा सकते हैं। शायद हम भी माता मरियम और संत यूसुफ के जैसे अपने जीवन यात्रा के ठंड के मौसम में यात्रा कर रहे हैं। जाड़ा जिसे हम स्थानीय भाषा में कहते हैं, बहुत कुछ सूखा रहता है, शुष्क रहता है, कठिन परिस्थितियां होती हैं, उतार चढ़ाव बहुत रहते हैं, साधन बहुत कम होते हैं, लेकिन हम अपने जीवन में समस्याओं के साथ प्रभु यीशु को वहन करते हैं। दूसरे व्यक्तित्व जो हैं वो चरवाहे हैं, सरल स्वभाव के, नम्र, साधारण। क्या हमारा धार्मिक जीवन ये बतला सकता है कि हम भी साधारण चरवाहों के समान विश्वासी हैं? यदि हम हैं तो प्रभु यीशु के जन्म का समाचार हमारे जीवन में भी उल्लास और खुशी की नई उमंग लेकर आएगा और प्रभु यीशु के जन्म में हमारे जीवन की सभी आशाएं पूर्ण हो जाएंगी। लेकिन मेरे प्रिय भाइयों बहनों, यदि हम भी उस समय के कुलीन वर्ग के समान हों, अपने आप को धर्म ज्ञान या आज के समाज ज्ञान में सर्वश्रेष्ठ मानते हों, तो शायद ऐसा ना हो जाए कि हम प्रभु के जन्म और उनके दर्शन से वंचित रह जाए। आज हमारे समाज में, हमारे विश्व में कितनी समस्याएं हैं। संत पापा बार बार शांति की अपील कर रहे हैं, शांति के लिए निवेदन कर रहे हैं। यूक्रेन और रूस का जो युद्ध है वो थम नहीं रहा है। हमारे देश में बहुत सी समस्याएं हैं। युवा वर्ग बेरोजगार घूम रहा है, मध्यम वर्ग साधारण जीवन के संसाधनों को प्राप्त करने की लालसा में भटक रहा है और जीवन की अभिलाषाएं पूर्ण नहीं हो रही हैं। इन सब परिस्थितियों में शायद हम भी प्रभु यीशु के जन्म के शुभ संदेश को अपने जीवन में अर्थ ढूंढ रहे हैं कि प्रभु यीशु के जन्म का अर्थ वास्तव में हमारे जीवन में क्या मायने लाता है। प्रिय भाइयों बहनों, ये christmas भी अनेकों christmas जैसा ना हो। ऐसा कहा जाता है आजकल christmas का समय छुट्टी का समय हो। बहुत तैयारियां होती हैं, बहुत से रंगीन आकर्षण, साज सज्जा हम देखते हैं, चमक धमक देखते हैं, नए कपड़े देखते हैं, लेकिन हृदय हमारा वही पुराना रह जाता है। इस christmas आइए हम synod में जैसे प्रत्येक विश्वासी कलीसिया के साथ यात्रा करता है, हम इस समय साथ साथ प्रभु यीशु के साथ पिता की ओर मुड़ें। और मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि synod का जो महाद्वीपीय चरण है, उस चरण की जो कलाकृति है, जो लोगो है, वो पहले लोगों से भिन्न है। भिन्नता यह है कि इस लोगों में जो व्यक्तित्व हैं वे एक दूसरे का सामना करते हैं। प्रिय भाइयों बहनों, हम अपने जीवन में एक दूसरे का सामना अनेकों बार करते हैं। कई बार हम एक दूसरे को देखते हुए भी अनदेखा करते हैं। कई बार हम एक दूसरे को देखते हुए मन में घृणा, जलन या और दुनियादारी के भाव लेकर आते हैं। लेकिन synod में यात्रा करती हुई कलीसिया में प्रभु यीशु हमारे साथ है। जब हम एक दूसरे की ओर मुड़ते हैं, एक दूसरे का सामना करते हैं, तो क्रिस्त हमारे साथ है। हम एक दूसरे का सामना प्रेम से करें, एक दूसरे का सामना हम एक दूसरे को स्वीकार करके, एक दूसरे के पापों को क्षमा करके, एक दूसरे को प्रेम करके करें। संत पापा फ्रांसिस ने कहा था कि कलीसिया का सबसे बड़ा मन परिवर्तन जो एक दूसरे से दूरियां हैं उनको मिटाकर एक दूसरे को स्वीकार करने, क्षमा करने में है। तो मैं आप लोगों को इस महान पर्व की शुभकामनाएं देता हूं। प्रार्थना और आशा करता हूं कि प्रभु यीशु का जन्म हमारे जीवन में हो और synod की ओर अग्रसर कलीसिया के हम सदस्य होकर एक दूसरे को साहस बंधाएं, एक दूसरे को प्रभु यीशु का संदेशवाहक समझें और एक दूसरे को प्रभु यीशु के जन्म का दर्शन कराएं। प्रभु यीशु का जन्म हम सब के जीवन में आशा और उमंग का संचार लेकर आए। इसके साथ आप सभी को क्रिस्त जयंती की शुभकामनाएं। जय यीशु।